हेलो दोस्तों, AMERICAN MARKET में गिरावट, ठीक है, और इसकी वजह से शायद इंडियन मार्केट पे भी इम्पैक्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इसी चीज से रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बातचीत करने वाले हैं। इसी चीज से रिलेटेड हम देखने वाले हैं कि एग्जैक्टली क्या यहाँ पर होता हुआ नजर आ सकता है। आप यहाँ पर आप देखोगे तो DOW JONES है जो, ठीक है, AMERICAN MARKET है जो लगभग 180 पॉइंट यहाँ पर गिरती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा ठीक है, हम यहाँ पर देखेंगे NASDAQ, तो NASDAQ भी आप देखोगे तो NASDAQ में भी 130 पॉइंट की यहाँ पर क्या है, गिरावट है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखें तो आपको पता चलेगा कि आज जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है उन्होंने भी 247 करोड़ रुपीस का नेट माल यहाँ पर बेचा है। और एफ आई एस की बात करें, जहाँ पर कल इन्होंने ग्यारह सौ बारह सौ करोड़ रुपए का माल बेचा था, आज उन्होंने 3200 करोड़ रुपए के आसपास का माल यहाँ पर बेचा है। तो क्या हमें कॉशियस हो जाना चाहिए? और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा हम, अ, अ, यहाँ पर आते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि सितंबर में यहाँ पर आप देख रहे हो लगभग अभी सितंबर में ही सात एक वन बिलियन डॉलर के लगभग ये बेच चुके हैं और साथ में एफ आई एस यहाँ पर बाई कर रहे हैं। बस यहाँ पर थोड़ा सा चिंता की विषय है या फिर कैजुअल है या हमें अलर्ट हो जाना चाहिए, इस चीज से रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं, देखेंगे, ठीक है। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आ, क्या यह हो सकता है क्या नहीं हो सकता, उससे पहले आप यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ही ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीजों को सीखो, जितना चीजों को सीखोगे उतना अच्छा होगा आपके लिए, ठीक है। वीडियो से सीखो, वीडियो के अलावा बहुत सारी चीजें होती है जो आप कोर्स के थ्रू सीख सकते हो, बारीकियां सीख सकते हो स्टॉक मार्केट की। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। और basics to advance technical research, fundamental कब लेना है कब बेचना है और किस तरीके से शेयर भागते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर एक वीडियो आ रही है जहाँ पर, अ, 150 पे बताया था, ओके, तीन, अ, तीन से छह महीने, छह महीने के अंदर अंदर वो शेयर यहाँ पर 550 को टच कर गया। एस के एम एग की मैं बात कर रहा हूँ, वो आपको पता चलेगा। इसके अलावा और बहुत सारे मल्टी बैगर स्टॉक है जो हमने यहाँ पर, अ, 3 से 6 महीने एक साल में दिए और वो मल्टी बैगर बन के निकले। वो कैसे ढूंढते हैं वो यहाँ पर इस कोर्स में पता चलेगा। WhatsApp group है, ज्वाइन कर सकते हो। और किसी को साथ में काम करना है और नजरिया बड़ा हो, पोर्टफोलियो बड़ा हो, 5 लाख 4 लाख 50 लाख 1 करोड़, तो यहाँ पर इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करो। ओके, एक लंबा लॉन्ग टर्म के लिए काम करके देखो, आपको खुद पता चल जाएगा कि आप कितना पैसा यहाँ पर हमारी नॉलेज के थ्रू यहाँ पर कमा सकते हो। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बाइंग SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें।
तो यहाँ पर देखिए एफ I लगातार यहाँ पर बेच रहे हैं और यहाँ पर लास्ट अगस्त में भी देखोगे तो लगभग बीस हजार करोड़ का माल इन्होंने बेचा है, बट इसके अगेंस्ट में डी I S ने खरीदा है, इस वजह से मार्केट यहाँ पर अच्छी भागी है। बट इससे पहले आप देखोगे तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई इधर माल उन्होंने लगातार अच्छा खासा खरीदते हुए नजर आए हैं। तो क्या नजर आता है ओवरऑल यहाँ पर देखे तो पिछले महीने से थोड़ा सा ये बेचते हुए नजर आए हैं, बट यहाँ पर आप देखें तो चीजें यहाँ पर हमारे मार्केट की अच्छी चलती हुई नजर आई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नैस्डैक में लगभग वन पॉइंट फोर वन परसेंट की गिरावट है। एक एक करके यहाँ पर चीजों को यहाँ पर एनालाइज कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखें ये चीजें हैं सपोर्ट के पास में, ठीक है। मुझे लगता है कि ये या तो यहाँ से बाउंस बैक देनी चाहिए, अगर यहाँ से बाउंस बैक नहीं दिया तो यहाँ पर क्या है एक सपोर्ट नजर आता है, ये पंद्रह हजार दो सौ का एक सपोर्ट नजर आता है नैस्डैक में। ओके, यहाँ पर अगर गिरा, ठीक, यहाँ से अगर गिरा तो सीधे चीजें यहाँ पर 14,587 तक आएगी। अदरवाइज यहाँ से बाउंस बैक के बहुत ज्यादा चांसेस है, जो कि मुझे लगता है कि यहाँ पर एक या दो दिन में आ जाएगा और फिर शेयर यहाँ से बाउंस बैक देगा तो चीजें ऊपर जाएगी। क्यों? क्योंकि इसी तरीके से मार्केट बिहेव करता है। इसे जितना गिरना था गिर लिया और अपने ऑल टाइम हाई की तरफ जाएगा, ये वाला पॉइंट है। और जैसे ही ऑल टाइम हाई सोलह हजार छह सौ चौंतीस को क्रॉस करेगा, थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद ये ये रुकने नहीं वाला। जो नैस्डैक की अगर मैं बात करूँ, नैस्डैक सीधे के सीधे ट्वेंटी, मुझे यहाँ पर आ, अगर आप यहाँ पर छह महीने से एक साल का मैं आपको बता देता हूँ कितना नजरिया रखना पड़ेगा। देखिए सीधे यहाँ पर जा रहा है लगभग लगभग बाईस हजार सात सौ अड़तालीस, ठीक है, यहाँ पर सीधा जाता हुआ नजर आ रहा है। और वंस ये बार बाई यहाँ तक जाने के लिए, ठीक है, लगभग चालीस परसेंट है, मुझे लगता है एक से डेढ़ साल नहीं लगने वाले हैं इसे, ठीक है। कम, हाँ, जैसे ही रेट कट की बात आएगी ना, जैसे ही रेट कट यूएस करना शुरू कर देगा, जो कि यहाँ पर छह महीने बाद शुरू हो जाएंगे, तो यहाँ पर इस पॉइंट तक ये पहुंचेगा। सबसे पहले, ठीक है, आप बात कर रहे होगे कि हम यहाँ पर DOW JONES और NASDAQ को क्यों देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर इसे देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। इसे नहीं देखेंगे तो हमें अपने मार्केट का नहीं पता चलेगा कि हमारे मार्केट कहाँ पर जाके रुकेंगे या कहाँ पर जाके गिरेंगे। तो साथ-साथ इस चीज को देखना काफी अच्छी बात होती है। यहाँ पर आप देखोगे तो लगातार यहाँ पर DOW JONES में भी गिरावट हो रही है, जहाँ पर निफ्टी पूरा रिकवर होके ऑल टाइम हाई को भी टच कर चुका है। वहीं पर ही DOW JONES को देखोगे तो DOW JONES उस लेवल को आज तक अभी तक यहाँ पर टच नहीं कर पाया है, ठीक है, बट उसकी तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। मुझे क्या नजर आता है उससे रिलेटेड हम यहाँ पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। मैं ये सारे के सारे चीजें यहाँ पर हटा देता हूँ ताकि यहाँ पर चार्ट यहाँ पर नीट एंड क्लीन यहाँ पर दिखाई दे। मुझे नजर आता है कि DOW JONES यहाँ की तरफ आ रहा है, ठीक है, एक सपोर्ट है ये आज का, ठीक है, जो इसने यहाँ पर लगभग लगभग उसी के आसपास चल रहा है। अगर रुक जाता है अच्छी बात है, नहीं रुकता तो मुझे क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है कि यहाँ पर शायद रुक जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी यहाँ पर गिरावट और लगभग लगभग अगर हम बात करें थर्टी फोर फोर फोर्टी वन, तो यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट यहाँ पर और नजर आती है 400 पॉइंट की। 400 पॉइंट का मतलब है एक परसेंट की और एक परसेंट और गिरने के बाद यहाँ से बाउंस बैक देगा और चीजें ऊपर की तरफ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर आप देखोगे ना, ये कौन सा वेज बनाता हुआ नजर आ रहा है वो यहाँ पर आप देख, हम एक बार देख लेते हैं तो समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये राइजिंग वेज, ये सॉरी राइजिंग असेंडिंग असेंडिंग ब्रॉडनिंग बनाता हुआ नजर आ रहा है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है, ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। इस रेंज में ये कंपनी ये यहाँ पर काम कर रहा है, धीरे धीरे ऊपर जाएगा और यहाँ पर ये जाता हुआ नजर आ रहा है। तो Dow Jones में भी किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है। जब यहाँ पर Dow Jones ऊपर जाएगा, ठीक है, तो अपना निफ्टी भी साथ साथ धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए आज यहाँ पर टच करके चीजें ऊपर गई है, NASDAQ को यहाँ पर फॉलो कर रहा है ऐसा लग रहा है मुझे, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छी यहाँ पर ये एक सपोर्ट बना हुआ है उन्नीस हजार, ठीक है, चार सौ के आसपास का, ठीक है। यहाँ पर इसने अच्छे खासा रोक रखा है अपने आप को। ये ऊपर की तरफ निफ्टी ऊपर जाता ही दिखाई दे रहा है, बट एफ I की अगर इस तरीके से सेलिंग आती रही ना तो ये फिर एक बार तोड़ सकता है, ठीक है, फॉल्स यहाँ पर फिर ये नीचे आ सकता है और फिर बाउंस बैक देते हुए नजर आता है। बट ये इतना आसान नहीं है इसे यहाँ पर तोड़ना, क्योंकि Dow Jones एक आध दिन में रिकवर होने वाला है और फिर चीजें ऊपर जाएगी। तो निफ्टी फिफ्टी अच्छा नजर आता है। साथ में निफ्टी स्मॉल कैप देखें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा निफ्टी स्मॉल कैप भी अपना जो ऑल टाइम हाई है ना उसे यहाँ पर तोड़ चुका है। लास्ट टाइम जब मैंने आपको बताया था, मैंने बताया था कि मुझे यहाँ पर गिरावट नहीं नजर आती, मुझे अपसाइड नजर आती है। क्यों? क्योंकि मिड कैप ऊपर थे, ओके, यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी ऊपर था, तो साथ में इसे भी जाना ही था, तो इसने तोड़ दिया है। और इसके हिसाब से आप देखोगे ना यहाँ पर ये जो टारगेट आते हुए दिखाई दे रहे हैं वो टारगेट सीधे और सीधे यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं सोलह हजार सोलह हजार के आसपास के, ठीक है, सोलह हजार अट्ठानवे के आसपास के। तो यहाँ पर बारह हजार छह सौ पे चल रहा है अभी, और अपसाइड बाकी है। हाँ, बीच में गिरता रहेगा, देखिए बीच में यहाँ पर गिरा था, बीच में यहाँ गिरा था, ठीक है, आज भी यहाँ पर थोड़ा सा दिखाया था, चीजें गिरती है तो यहाँ पर, यहाँ पर लगभग 200 पॉइंट की यहाँ पर गिरावट हो सकती है, 200 पॉइंट यहाँ पर गिर सकता है। और ज्यादा गिरावट की बात करूं बारह, बारह हजार तक ही आ सकता है, 600 पॉइंट, तो 200 से 600 पॉइंट की यहाँ पर गिरावट हो सकती है, इसके लिए अलर्ट रहना, बट यहाँ से दोबारा बाउंस बैक करेगी, ठीक है। ये इसे अब ऊपर ही जाना है, रेट कट की जैसे ही न्यूज आई ये भी ऊपर जाएगा। निफ्टी स्मॉल कैप में हम काम करते हैं, इसलिए मैं निफ्टी स्मॉल कैप से रिलेटेड आपको बात करता हुआ नजर आ रहा हूँ। निफ्टी मिड कैप की बात कर लेते हैं। निफ्टी मिड कैप की बात करें, ऑल टाइम सबसे पहले यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया था और आज तक ये केवल ऊपर ही ऊपर जा रहा है। इस, इसके जो टारगेट थे ना यहाँ पर देखिए, उस टारगेट को ये अचीव करता हुआ नजर आ रहा है। ये टारगेट थे हमारे, ठीक है, यहाँ पर मैंने काफी बार आपको बताया कि यहाँ तक जाएगा। तो देखिए ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है इसके लिए चालीस हजार आठ सौ बयासी, शायद यहाँ से थोड़ा सा नीचे आए और थोड़ी सी गिरावट हो सकती है 400-500 पॉइंट की, ठीक है, उस वो कैजुअल गिरावट होगी, फिर चीजें ऊपर जाती हुई नजर आएगी। वो क्या होगा, रिट्रेसमेंट होगा और कुछ नहीं है, और फिर चीजें और ऊपर जाएगी, फिर उसके बाद और यहाँ पर देखेंगे रेट कट आई कट होंगे तो और ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। एक वन वे में रैली हुई है, ठीक है, चीजें अच्छी खासी है, कोई परेशानी नहीं है। अच्छे स्टॉक्स के साथ रहोगे अच्छा पैसा बनता हुआ नजर आएगा, और अगर बेकार स्टॉक्स के साथ रहोगे तो फिर वो बेकार ही आपके लिए रहेगा। निफ्टी बैंक की बात करें, निफ्टी बैंक आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर निफ्टी बैंक एक बेहतरीन सपोर्ट पे है। आज भी आप देख पा रहे होंगे कि इसने उसी सपोर्ट को यहाँ पर फॉलो किया, टच किया, टच करके ऊपर। तो मुझे भी यहाँ पर जो नैस्डैक परफॉर्म कर रहा है ना, सेम यहाँ पर नजर आता है। कोई नहीं, यहाँ पर एक सपोर्ट ये है और इसके बाद अगर गिरता है तो आ, ये एक सपोर्ट नजर आता है 43,628 का, बट मुझे नजर आता है जैसे ही ये इस लेवल को निकालेगा 44,773 का, चीजें दोबारा ऊपर जाने वाली है। तब यहाँ पर एक बार कॉशियस हम एक बार हो सकते हैं, अदरवाइज एज सच मुझे कुछ चीजें नजर नहीं आती। टारगेट की बात करें तो टारगेट आ रहे हैं 49,000 के लगभग, 5,000 पॉइंट, 5,300 पॉइंट्स यहाँ पर अभी भी ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है निफ्टी बैंक, ठीक है। पीएसयू बैंक इसमें यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे, अच्छे खासे स्मॉल कैप बैंक यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे और चीजें ऊपर जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसी तरीके से एनालाइज करना है, चीजों को देखना है और उसके अकॉर्डिंगली बाइंग SELLING करना है। एज सच मुझे अभी गिरावट नहीं दिखाई देती, आ, डरा रहे हैं थोड़े से यहाँ पर नंबर आपको F I S D I S के नंबर थोड़े से डराते हुए नजर आएंगे, बट डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। रेट कट होने वाले हैं, एक दो महीने का व्यू है तो शायद ऊपर नीचे हो सकता है, बट अगर व्यू छः महीने से एक साल का है तो याद रखिए चीज़ें अच्छी होने वाली है और आपके बेहतरीन पैसे यहाँ पर बनने वाले हैं। और एक बार DOW JONES को दोबारा देख लेते हैं जाने से पहले, तो यहाँ पर और क्लियर पिक्चर हो जाएगी। तो यहाँ पर DOW JONES क्या कह रहा है, DOW JONES कह रहा है भाई अभी हम गिर रहे हैं, ठीक है, 200 पॉइंट यहाँ पर गिर चुका है। मुझे क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है ये, ये यहीं पर ही आके रुकेगा, ठीक है ना। थोड़ी सी गिरावट होगी और हमारी मार्केट भी शायद कल की डेट में थोड़ा सा फॉल दिखा सकती है और एक दो दिन की SELLING आ सकती है। तो यहाँ पर आज कल थर्सडे है, कल एक्सपायरी भी है, तो गिरावट आनी जरूरी है, ठीक है। फ्राइडे मंडे से हम नेक्स्ट वीक से हम दोबारा अच्छे हो जाएंगे और ऊपर जाते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो, जितना चीज़ों को सीखोगे उतने एक्सपर्ट बनोगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six, two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, ओके। और अच्छे स्टॉक्स में रहोगे तो घबराने वाली बात नहीं है। अच्छे स्टॉक्स कौन से हैं, अच्छे स्टॉक्स हम अपने यहाँ पर सबको बता चुके हैं, ओके, सब यहाँ पर लेके बैठे हुए हैं। थोड़ा बहुत यहाँ पर एक दो दिन में जो गिरावट आई है उसकी वजह से दो दो कोई कोई एक दो परसेंट, कोई पाँच परसेंट, कोई दो परसेंट गिर चुका है, ठीक है, उसमें कोई मैटर नहीं करता, बट नीचे से ले रखा है तो कोई परेशानी नहीं है। बाकी ऊपर जब जाएगा तो ऐसे ऐसे स्टॉक्स हमने ले रखे हैं जो सीधे डबल और ट्रिपल होने की पूरी गुंजाइश रखते हैं छह महीने से एक साल में, जैसे कि एस के एम हम एग दिया था, ओके, हिमाद्री दिया था, उसी तरीके से। तो बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन नहीं है। So thank you so much, God bless.